ओम शीगने शाय नमा राधराय दोस्तो आप सभी का मेरी चनावध कता एस लोजर में स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम लड़का होने के पाँच ऐसी गुप्त निशानियों के बारे में आपको जानकारी देंगे ये बहुत ही सटीक और ठोस लक्षन माने जाते हैं और जिन भी गर्वती महिलाओं में अगर ये पाँच लक्षन दिख जाते हैं तो आप 100% शोर हो सकते हैं कि आपने एक बेवी बॉय को कंसीव किया है दोस्तो ये जो लक्षन हम आपको बताने जा रहे हैं ये देखें बड़े बुजर्गों के आधार पर है और मोसली गर्वती महिलाओं में ये लक्षन पाए गए हैं तो उसी के आधार पर हम आपको जानकारी दे रहे हैं दोस्तो आप इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं आपकी उस्सुकता बनी रहती है इसलिए हम इस तरह की वीडियो डालते हैं तो आप इस तरह की वीडियो को केवल अपने इंटरेंट के तोर पर अपने उस्सुकता को दूर करने के लिए ही वीडियो को देखा करे साथ ही आप से request करना चाहेंगे कि आप अपनी pregnancy को enjoy करना चाहें क्योंकि यह समय कभी lot कर नहीं आता है आपको अपने खान पान का अपने होने वाले बच्चे का पुरा-पुरा ध्यान रखना चाहें और अपनी pregnancy को enjoy करना चाहें और जितना हो सके इश्वर का ध्यान करना चाहिए क्योंकि देखे लड़का या लड़की देना उन्हीं के हाथ में होता है दोस्तो इश्वर हमें जो भी देता है उसे सहर सी स्विकार कर लेना चाहिए और अपनी इश्वर पर हमेशा आस्ता बनाई रखनी चाहिए वो हमारी इच्छा अवश्य ही पूरी करते हैं दोस्तों उन पांच गुपत लक्षनों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सस्क्राइब ने कर रखा तो सस्क्राइब जरू कर लें बगलने बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुश सके सबसे पहले लक्षन की बात करें तो दोस्तों वो है जिन गर्वती महिलाओं ने देखे बेबी बॉय को जनम दिया है उनमें अक्सर ऐसा देखा गया है कि उनकी प्रेगनिंसी के दोरान उनकी मतलब बॉड़ी पर मस्से निकलाते हैं अगर आपकी गर्दन पर या आपके पेट पर या आपकी बोड़ी के किसी भी पार्ट पर अगर मस्से निकलाते हैं तो ये साइन भी देखे लड़का होने का माना जाता है वहीं पर कहा जाता है कि जिन गर्वती महिलाओं के गले पर काला निशान बन जाता है या आपके कमर काली पड़ जाती है या आपके अंडराम्स जादा काले पड़ जाते हैं या फिर ना भी या आपकी ब्रेस्ट बहुत जादा काली पड़ जाती है या लाल सुरक पड़ जा दूसरे लक्षन की बात करें तो दोस्तों जिन भी गर्वती महिला ने देखे बेबी बॉय को जनम दिया है उनमें फूट क्रेविंग बहुत ज़्यादा पाई गई है देखे लड़की के टाइम पर भी फूट क्रेविंग होती है लेकिन लड़के के टाइम पर बहुत ज़् जैसे कि आपको पैंसिल चौक मिट्टी या कच्चे चावल इस तरह की चीजों के प्रती भी अगर आपको क्रेविंग होती है खाने का मन करता है तो यह साइन देखे लड़का होने का माना जाता है तीसे लक्षन की बात करें तो दोस्तों इस लक्षन को आपको ध्यान से सुन या फिर आपकी राइट वाली ब्रेस ज्यादा हैवी हो गई है या आपकी राइट वाली ब्रेस से दू जैसा पानी निकलने लगता है या आपकी राइट वाली जांग ज्यादा मतलब भरी भरी रहती है या भारी हो गई है या गर्वती महिला चलते समय राइट वाले पैर सही है कि लड़का हमेशा राइट की तरफ रहता है राइट की तरफ अगर वो ज़्यादा मूमेंट करता है तो ये साइन देखे लड़का होने का माना जाता है तो आप अपनी प्रेगनेंसी में ये सभी मतलब जो हमने आपको सिम्टम्स बताए हैं इनको notice कर सकते हैं अग्रा लक्षन है दोस्तों जिन भी गर्वती महिलाओं के हाथ पैर मतलब mostly ठंडे रहते हैं यानि गर्मी हो, सर्दी हो आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा ठंडे रहते हैं या गर्वती महिलाँ की जो एड़िया हैं बहुत ज़्यादा गुलाबी पिंग कलर में हो जाती हैं तो ये साइन देखे लड़का होने का माना जाता है अग्रा लक्षन है दोस्तों जिन भी गर्वती महिलाओं के देखे जो अंचाहे बाल होते हैं आपकी शरीर पर फेस पर अगर अंचाहे बालों की ग्रोध यानि तीसरे चोथे महिने से अगर आप नोटिस करें तो आपकी बोड़ी पर जो अंचाहे बाल है उनकी ग्रोध बढ़ गई हैं पहले वो दिखाई नहीं देते थे लेकिन आप अब साफ साफ आपको दिखाई दे ओऊने लगए आपके बॉडी के जो बाल ऐ आपके फेस के बाल है या आपके अपर लिप्स के अपर लब्स के जो बाल है तो यह साहिए ने लगए ह कि हमने खास और फो ऑर्षशं और में शयर करें हैं हáला कि दोстो यह सब ही इंचे के गर्वती महिला में देखने को मिलते हैं और हर गर्वती महिला में सेम सिम्टम सो ऐसा जरूरी नहीं है लेकिन देखे सो में से 70-80 परसेंट गर्वती महिलाओं में ये लक्षन देखे गए हैं जिनोंने बेबी बॉय को जनम दिया है तो आप एक ठोस अनुमान जरूर लगा सकते हैं यानि आप सही अनुमान तक पहुश सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेर जरूर करें आप सभी को ओम खीवरे